Friends, welcome to my YouTube channel Anubha cooking stories. तो आज मैं आपको एक हेल्दी चीज़ बना के दिखाती हूँ। आप यूँ समझ लीजिए, एक मैं protein powder बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने लगभग एक कटोरी भर के, बड़ी कटोरी भर के ये अपने मखाने ले लिए हैं और ये मैंने थोड़ी सी बादाम ली है एक कटोरी में, लगभग ये होएँगी पचास बादाम करीब ये मैंने ली है। इनका मैं एक अच्छा सा पाउडर बनाऊँगी और ये पाउडर जो है ना, ये इतना अच्छा रहता है, इतना हेल्दी रहता है कि जैसे आपके बच्चे खाना नहीं खाते हैं, अच्छे से कुछ भी बच्चे खाते पीते नहीं हैं, तो सुबह बच्चे, सारे बच्चों को माएँ दूध तो ज़रूर पिलाती हैं, हर माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है। तो उसके लिए आप ये पाउडर बना के रख लीजिए और इस पाउडर को आप बच्चे को मिल्क में डाल के, दूध में डाल के दे सकते हैं। इसमें आप चाहें तो काजू, पिस्ता और पॉपी सीड्स यानी कि खसखस जो भी डालना चाहें डाल सकते हैं। मैं केवल इसको आज बादाम और मखाने से बना रही हूँ, इसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालूँगी। मैं ये दो ही चीज़ों से बनाऊँगी क्योंकि ये भी बहुत हेल्दी रहती है और मखाना वैसे भी सेहत के लिए बहुत हेल्दी रहता है और बादाम तो आप, बादाम के तो अपने आप में ही बहुत गुण होते हैं, तो इनको मैं क्या बताऊँ, इनके तो गुण सभी जानते हैं। तो इसका मैं एक अच्छा सा पाउडर बनाऊँगी और वो पाउडर आप अपने बच्चों को, बुज़ुर्गों को, अगर आपके घर में बुज़ुर्ग हैं, उनके हाथ पैरों में दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, बुज़ुर्ग लोगों को वैसे भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं एक एज के बाद, तो उनके लिए बहुत बेटर है, ये आप ज़रूर बनाइए। तो चलिए इसको बनाते हैं, इसको मिक्सर डाल, जार में डाल के अच्छे से इसको पीस लेते हैं। तो आइए इसको पीसते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने ये ले लिया है मिक्सी का जार, इसमें हम अपनी डाल रहे हैं बादाम। इसको रोस्ट नहीं करना है, ऐसे ही कच्चा ही पीसना है और मखाने डाल के हम इसका अच्छा सा एक बारीक सा पाउडर बनाएंगे। तो चलिए इसका पाउडर बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बनके तैयार है हमारा बढ़िया protein powder. ये आप ज़रूर बनाइए और यकीन मानिए ये हंड्रेड परसेंट कारगर है। आप अपने बच्चों को, घर में बुज़ुर्गों को, सबको दूध में डाल के दे सकते हैं। ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। इसमें मैंने आपको बताया, आप इसमें बहुत कुछ ऐड कर सकते हैं। इसमें आप काजू, पिस्ता, पॉपी सीड्स, खसखस यानी कि नारियल, जो भी ऐड करना चाहें कर सकते हैं, पर मैंने केवल बादाम और मखाने से बनाया है इसको। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ या फिर जो चीज़ हम बनाते हैं पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें तो आपको मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आप लोग भी बनाइए और अपने बच्चों को ज़रूर खिलाइए। So thank you.